नमस्ते फ्रेंड्स, राधे राधे, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल RS Vlogs पे। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए आप लोगों को गांव, ये सब गांव में ही मिलता है, गांव जाने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहे जहाँ भी रहो वहाँ बना सकते हैं। देख सकते हैं मैंने ले लिया चार बैगन, इसमें हम बीच में लगा देंगे इस तरीके से चाकू से चीरा, और इसमें मैंने आ, हरी मिर्च, कुछ में कुछ में लहसुन, इस तरीके से हम भर देंगे। ये देख रहे हैं आप, दोनों तीनों साइड से इस तरीके से भर लेंगे। और मैं बना रही हूँ यूपी की, बिहार की बहुत ही फेमस डिश। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से मैं कैसे बनाती हूँ। मैंने इधर रख दिया है बैगन भूनने वाला स्टैंड, और इस तरीके से मैंने चारों बैगन इस पर रख दिया है और तीन टमाटर रख दिया है। अब हम इसे उलट पलट के अच्छे से भून लेंगे इस तरीके से। पहले बैगन हो जाएगा फिर हम निकाल लेंगे, फिर टमाटर भी इसमें रखेंगे। और इधर मैं आलू भी भून लूँगी, कुछ भी मैंने उबाला नहीं है, सारी चीज़ मैंने भून के ही बनाई, तो बहुत ही अच्छा स्वाद आया था, बहुत ही मज़ेदार बना था। और धीमी आंच पे इस तरह के आलू भी बहुत आराम से पक जाती है, बिना पानी के, अपने ही पानी से वो बहुत आराम से पक जाती है। देख सकते बैगन मेरा हो गया है, बीच में जो था उसे हम निकाल लेंगे और जो किनारे है उसे भी हम बीच में रख देंगे। अलट पलट के हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। बैगन हमारा हो गया तो बैगन मैंने सारा निकाल लिया, टमाटर मेरे पक गए हैं, टमाटर भी हमने निकाल लूँगी इधर। अब इधर देख लेते हैं हम आलू, इसको भी हम दो तीन बार अलट पलट के बिना पानी के ही देख सकते हैं आलू मेरी पक गई है सारी। दो तीन बार मैंने पलटा था, मेरे पक गए हैं सब चीज़। बैगन को रख देंगे हम ठंडा होने के लिए, उसका छिलका अपने आप ही उतर जाएगा। इस और मैं इधर ये जो भुना हुआ चना बाज़ार में मिलता है ना, इसको मैं एक मिक्सी के जार में पीस लूँगी। ये ना हो आपके पास तो बेसन ले सकते हैं, उसे भून सकते हैं, या बाज़ार में सत्तू मिलता है आप उसका भी बना सकते हैं। और इसे छान ज़रूर लीजिएगा, बिना छाने अगर आप चना भुने चने का बनाते हो तो। देख सकते हैं थोड़ा छिलका बचा सारा निकल गया है। मैंने काट लिए दो मीडियम साइज़ प्याज, थोड़ी सी अदरक, दस से बारह कली कली लहसुन की और दो हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे जो हमने चने का बेसन बना लिया है सत्तू। और उसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच कलौंजी या कहीं कहीं मंगरेला भी बोलते हैं, और एक चम्मच अजवाइन, इसे हम हाथों से थोड़ा सा मसल के तब डालेंगे। और डेढ़ चम्मच करीब मैंने डाल दिया है जीरा।
अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और मैंने एक नींबू ले लिया है, इसके बीज निकाल के इसे भी हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। इसकी स्टफिंग बहुत ही इस तरीके से बनाए दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप ऐसे ही खा जाओगे, इतनी टेस्टी बनी थी। और मैंने इसमें डाल दिया है तीन चम्मच करीब तेल। तेल इसमें थोड़ा ज़्यादा जाता है, सरसों का तेल डाला है मैंने। कोशिश कीजिए घर का हो तो ज़्यादा बढ़िया है, बेस्ट रिजल्ट आता है। थोड़ा सा मुझे तेल कम लग रहा था, मैंने और डाल दिया। थोड़ा सा नींबू मैंने डेढ़ नींबू के करीब मैंने डाला था। इस तरीके से आप हाथों से दबाओ तो उसकी मुट्ठी में तो वो बध जानी चाहिए, भर भरा ना होना चाहिए। और ये देख सकते हैं आलू मेरी पक गई है इधर और बैगन टमाटर मेरा ठंडा हो गया। हमसे इस तरीके से सारे छिलके उतार लेंगे, बैगन के और टमाटर के और आलू के भी। छिलके उतारने के बाद जो बैगन के डंठल है इसको भी हम चाकू से काट के निकाल देंगे। ये देख सकते हैं। और जो हमने इसमें लहसुन और हरी मिर्च डाला था उसको भी हम निकाल के अलग रख देंगे। और उसको निकालने के बाद हम इसमें ना कीड़े देख लेंगे। ज़रूर ध्यान से देखिएगा क्योंकि कई बार बैगन में कीड़े रहते हैं, तो आप अच्छे से ध्यान से देख लीजिएगा, वो पता चल जाते हैं उसमें। और मैंने ले लिया है एक बड़ा सा कटोरा। अब जो हमने लहसुन और मिर्च रखा तो उसे हाथों से मसल लेंगे। और बैगन, टमाटर और आलू सब कुछ मैंने छील लिया, सब डाल देंगे इसमें। अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने थोड़ा सा ऊपर से हरा लहसुन और हरी मिर्च काट ली थी। आपको कम तीखा पसंद हो तो आप कम डालिए। और मैंने भी इसमें डाल दिया सरसों का तेल। ये मेरे घर का सरसों का तेल है तो ये बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। देख सकते हैं इस तरीके से मैंने हाथों से ही अच्छे से चोखा बना लिया है। हमारे यहाँ चोखा बोलते हैं, कहीं कहीं भरता भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप बता सकते हैं हमें कमेंट करके। और ऊपर से मैंने डाल दिया है थोड़ी सी हरी धनिया, डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देख सकते हैं चोखा मेरा बन के तैयार है, टेस्टी सा, मज़ेदार सा। इसके साथ आप रोटी भी खा सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छी लग अच्छा लगता है। ये मैंने आटा गूँथ लिया था, जैसे हम रोटी का आटा गूँथते हैं ना, बस उसी तरीके से। बस मैंने थोड़ा सा दो से तीन चम्मच सूजी डाल दिया था या रवा डाल दिया था, और कुछ नहीं डाला। बस नॉर्मल रोटी के लिए जैसे हम आटा गूँथते हैं वैसे गूँथ लेंगे। और इस तरह से मैंने पेड़े काट लिए हैं और थोड़ा सा एक साइड आटा लगाएँगे सूखा और इस तरह कटोरी नुमा हम बना लेंगे। ये देख सकते हैं जैसे मैं बना रही हूँ। और इसमें जो हमारी स्टफिंग थी सत्तू की, इस तरीके से हम भर देंगे दबा दबा के इसे। देख सकते जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल इस तरीके, भरने में कोई भी दिक्कत नहीं आती, बहुत ही आसानी से ये हमारी लिट्टी बन के तैयार हो जाती है।
ये देख सकते जो ऊपर थोड़ा सा आटा का पार्ट बचा है उसे हम निकाल लेंगे और इस तरह हाथों से रोल रोल कर करके गोला कर लेंगे। ये देख सकते हैं लिट्टी हमारी बन के तैयार है। अब इसे हम बनाएँगे अप्पे पैन में इस तरीके से, जो कि जैसे आग में बनाते गाँव में, बिल्कुल वही वाला टेस्ट आता है चोखे का भी दोस्तों, क्योंकि सारी चीज़ मैंने कुछ भी उबाली नहीं, सारी चीज़ें मैंने भून के ही बनाई है। और लिट्टी का भी वही टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आप शहर में कहीं रहते हो, आग का, आग में बनी हुई खाने का मन करता है तो आप लोग इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल गाँव की याद आ जाएगी आपको, बचपन की इतना टेस्टी बना था, इतना मज़ेदार। इस तरीके से हम धीमी और धीमी आंच पे ही पकाएँगे, तेज़ आंच करेंगे तो बाहर से पक जाएगी, अंदर से कच्ची रह जाएगी। दो तीन बार हम इस तरीके से पलट पलट के चारों साइड से पका लेंगे। ये देख सकते हैं। और दोस्तों चैनल पर पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्त और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि सब जो शहर में रहते हैं सब इस लिट्टी चोखे का आनंद ले सके बना के। और जो हमारे किनारे किनारे थे उसे हम बीच में रख देंगे, बीच वाली जल्दी पक जाती है। और इधर देखिए, चलिए मैं सर्व करती हूँ। इसके साथ शुद्ध देसी घी लगाएंगे हम इसमें, बहुत गर्म है अभी। ये देख सकते हैं घर का बना मेरा शुद्ध देसी घी है, इसे मैं घर पे ही बनाती हूँ। इसे हम लगा देंगे अच्छे से। और ये रहा हमारा चोखा, कितना मज़ेदार हमारा प्लेट बन के तैयार है दोस्तों, थाली। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी तरीके से। ये रही हमारी चटनी, मैंने चटनी बनाई धनिया पुदीने की। और ले लेंगे हम इसके साथ प्याज। ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चों को बर्गर पिज़्ज़ा खिलाने के लिए ये खिलाई, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी। हमारी यूपी की ये फेमस डिश है, तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।